हरियाणा को हिंसा की आग में झोंकने का आरोपी monu manesar, नासिर और जुनैद को जिंदा जलाने का आरोपी monu manesar, वारिस और उसके जैसे दर्जनों मुसलमानों को जान से मारने या घायल करने का आरोपी monu manesar, दूध दही घी में गोबर और गौमूत्र मिलाकर रिजवान और मुख्तियार को पंचगव्य खिलाने वाला monu manesar, गौरक्षा के नाम पर आतंक मचाने वाला monu manesar, कट्टा लहराने वाले राम भक्त गोपाल का दोस्त, खुद बड़ी बड़ी बंदूकें लहराने वाला monu manesar आखिरकार गिरफ्तार हो चुका है। हरियाणा पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया है, rajasthan पुलिस को रिमांड पर सौंप दिया है, जिसको हरियाणा पुलिस वालों ने पॉलिटिकली पाला पोशा बड़ा किया, खुली छूट दी, प्रोटेक्शन दिया, सम्मान दिया, अब दबाव के चलते उस पर एक्शन ले लिया है। फिलहाल monu manesar को गिरफ्तार कर लिया है। हिंदू महापंचायत में जुटे कथित हिंदुओं के समर्थन के बावजूद, मोदी जी के बजरंगबलियों वाले संगठन का जिला संयोजक होने के बावजूद, शासन प्रशासन में सबका सगा दुलारा होने के बावजूद इस बार monu manesar कानून के हत्थे चढ़ गया है। महीने भर से देश भर में बने दबाव के चलते धर लिया गया है। monu manesar की गिरफ्तारी से क्या होगा पूछने से पहले, इस बार सजा होगी या हमेशा की तरह रिहा होगा जानने से पहले, सलाखों के अंदर रहेगा या फिर टिकट सम्मान पाकर सांसद बनेगा अटकलें लगाने से पहले जान लेते हैं कि Engineer Mohit Yadav गौरक्षक monu manesar कैसे बन गया है। नमस्कार, मैं samar raj, bolta hindustan में आपका स्वागत है। monu manesar महान तो नहीं है कि इसकी जीवनी या बायोग्राफी पर अध्ययन किया जाए, मगर अतिवादी आतताई तो इतना है कि इसकी करतूतों का दस्तावेजीकरण किया जाए। यही करने की कोशिश की है ऑल्ट न्यूज की पत्रकार शिंजिनी मजूमदार ने। आइए इस रिपोर्ट की दो चार सबसे जरूरी बातों पर चर्चा की जाए। mohit yadav उर्फ monu manesar polytechnic diploma holder है, जो खुद को गौरक्षक बताता है, गौ माता की रक्षा करना अपने जीवन का सबसे बड़ा उद्देश्य बताता है। एक वाकये का जिक्र करता है कि कॉलेज से घर लौटते समय उसने और उसके दोस्तों ने गाय से भरा हुआ एक ट्रक देखा जिसमें खून टपक रहा था। पुलिस को सूचना दी तो दो मुसलमान पकड़े गए। तब से लगा कि हमारी गौ माता और हमारे धर्म का अपमान हो रहा है। मोनू गौ माता की रक्षा के लिए हथियार उठाता है या चुन चुन कर मुसलमानों को मारने के लिए गौरक्षक बन जाता है, ये बात बोलकर जाहिर नहीं करता है, मगर आगे की कहानी से सब कुछ अपने आप स्पष्ट हो रहा है। अब मोनू की गौसेवा का सिलसिला शुरू हो जाता है। सड़कों पर दौड़ा दौड़ा कर गाड़ियां रुकवाता है, चेकिंग करता है, हथियार लहराता है, मुस्लिम मिल जाए तो मारपीट करके लहूलुहान कर देता है और खुद ही छापेमारी के वीडियो लाइव करता करवाता है। पहले monu manesar ऐसे ही छोटे मोटे दांव आजमाता है, फिर मनबड़ हो जाता है तो मारने पीटने के बाद अमानवीय व्यवहार भी करना शुरू कर देता है। जैसे रिजवान और मुख्तियार को पंचगव्य यानी दूध दही घी के साथ गोबर और गौमूत्र खिलाता है, मारपीट कर लहूलुहान करके फोटो खिंचवाता है, वीडियो बनवाता है, मगर अब media से बात होती है तो खुद को अहिंसक बताता है। ये तरकीब मोनू 2016, 17, 18 तक अपनाता है। फिर 2019 में मोदी राज 2 आ जाता है, मानो ये सब करने का खुलेआम लाइसेंस ही मिल जाता है। इसी का एक साथी कैसे CAA प्रोटेस्ट में घुसकर बंदूक लहराता है, सबने देखा। इधर इसका भी समर्थन बढ़ता चला जाता है। 2021 तक हिंदू महापंचायतों का हीरो बन जाता है, मुसलमानों को मारने का आह्वान करता है, बिन बुलाए ही आकर हिंदू बहनों का भाई बन जाता है, मुसलमानों को लब जिहादी बताते हुए पकड़ पकड़ कर पीटने का ऐलान करता है, खुद ही हिंदू धर्म का ठेकेदार बन जाता है और कहता है भाषणों से समाधान नहीं होगा, मारने पीटने से ही समाधान होगा। इसके साथ जय श्री राम के नारे लगाता है। इस तरह से monu manesar गुरुग्राम, रेवाड़ी, nuh क्षेत्र में लगभग 50 गौरक्षकों की टीम का लीडर बन जाता है। ऐसा लीडर जो न सिर्फ गोली मारता है बल्कि गौरक्षा के लिए गोली भी खाता है। मुसलमानों को निशाना बनाने की इतनी बुरी सांप्रदायिक लत लग चुकी होती है कि अब तस्करी के आरोपों का भी इंतजार नहीं कर पाता है, किसी कूड़ा बिनने वाले को भी पकड़ लेता है, पत्थरबाज बताते हुए असॉल्ट करता है। इसकी लीडरशिप में इन क्षेत्रों में बजरंग दल इतना मनबड़ हो जाता है कि कभी ये किसी मुस्लिम कबाड़ी को पकड़कर उसके पेट पर लात मारता है तो कभी इसका कोई साथी किसी मुस्लिम राहगीर के पेट में गोली मार देता है। 2023 की शुरुआत में वारिस और उसके दो साथियों को ये लोग पकड़ते हैं, वीडियो बनवाकर खुद ही अपलोड करते हैं। इसके बाद वारिस की मौत हो जाती है। परिजन कहते हैं कि मोनू के नेतृत्व में बजरंग दल वालों ने पीट पीट कर मार डाला, मगर वीडियो सबूत के बावजूद पुलिस वाले इसे सड़क हादसे में हुई मौत बताते हैं। और फिर नासिर और जुनैद की कहानी जगजाहिर है, जिन्हें गौरक्षा के नाम पर गुंडे पकड़ते हैं, मारते पीटते हैं, पुलिस के हवाले कर देते हैं। पुलिस वाले कुछ देर में छोड़ देते हैं और फिर बोलेरो के अंदर जिंदा जला दिए जाते हैं। अब इसकी आग लगने लगी क्षेत्र के तमाम मुसलमानों के अंदर कि शासन प्रशासन इस पर कोई एक्शन नहीं ले रहा है, हर संभव इसी का बचाव किया जा रहा है, ये खुलेआम मुसलमानों का कत्लेआम कर रहा है। महीनों तक मांग होती रही monu manesar को गिरफ्तार किया जाए, नहीं गिरफ्तार किया गया। जुलाई में monu manesar ने न सिर्फ nuh क्षेत्र से गुजरने वाली शोभा यात्रा में शामिल होने का ऐलान किया, बल्कि अपनी सांप्रदायिक गैंग के जरिए पूरे क्षेत्र में आग लगा दिया। जैसे बिट्टू बजरंगी नाम का यह शख्स वीडियो जारी करके धमकी दे रहा था, मुस्लिम महिलाओं को थ्रेट दे रहा था, खुद को मुसलमानों का जीजा कह रहा था। कुछ सालों से लगातार आग लगाने की कोशिश आखिरकार सफल हो गई और जुलाई के आखिर में या कहें अगस्त की शुरुआत में हिंसा भड़क गई। मामले को सांप्रदायिक रंग देकर देश भर में दंगा कराने की कोशिश की गई, मगर किसान नेताओं की मुस्तैदी से मामला संभाल लिया गया और गुरुग्राम दिल्ली तक पहुंच आई हिंसा की लपट को वहीं रोक दिया गया। सोचिए सांप्रदायिक नमूने कैसे नाम पहचान कमाने के चक्कर में देश को दंगे की आग में झोंक दे रहे हैं, फिर भी कभी पुलिस से प्रोत्साहन पा रहे हैं, कभी नेताओं से शाबाशी पा रहे हैं। देश भर के लोग दबाव डाल रहे हैं, पड़ोसी राज्य की पुलिस डिमांड कर रही है, तब जाकर गिरफ्तार कर रहे हैं। शायद ऐसा इसलिए भी हो रहा है क्योंकि संदेश बिल्कुल साफ हो चुका है कि गौरक्षा की बात करने वाले लोग, सांप्रदायिक भाषणों से एक कम्युनिटी के खिलाफ जहर उगलने वाले लोग अब सफल हो रहे हैं। इतने सफल हो रहे हैं कि वही देश चला रहे हैं, वही सबसे बड़ा प्रदेश चला रहे हैं।